हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Profit study में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आपका ITI पास छात्रों के लिए एक और यहाँ पे भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो रिलीज़ कर दिया गया है। फाइनली हम वीडियो के आगे देखेंगे जो नोटिफिकेशन है वो पार्टिकुलर किस डिपार्टमेंट की तरफ से रिलीज़ किया गया है, कौन-कौन से ट्रेड वालों को मौका दिया गया है, और उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि इसका जो अप्लाई करने का जो प्रोसेस है, अप्लाई करने का जो तरीका है वो अन्य जो फॉर्म होते हैं उससे थोड़ा हटकर है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा तो सारा जो तरीका है वो आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट क्या है, सैलरी स्ट्रक्चर क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस आपका कैसे होगा, डायरेक्ट मेरिट बनेगा या फिर आपका एग्जाम के थ्रू सिलेक्शन होगा। उसके बाद आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, कब तक आपका जो डेट वगैरह है मेरिट का वो आ सकता है, एप्लीकेशन फीस लगेगा या फिर नहीं लगेगा। तो तमाम तरह का जो छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जो बातें होती है कोई भी फॉर्म के लिए वो सारा आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि ITI पास जो भी लेटेस्ट अपडेट आए, चाहे रेलवे की तरफ से कोई अपडेट हो या फिर ITI बेस पे कोई भी भर्ती आता है, सरकारी भर्ती हो, अप्रेंटिसशिप हो, हर तरह का अपडेट आप सभी को मिलते रहे। वीडियो को लाइक करके सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। इसका जो ऑनलाइन जो साइट का लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, फाइनली वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। पर उससे पहले वीडियो को एंड तक देखिए ताकि सारी इंफॉर्मेशन आपके पास हो। तो देखिए यहाँ से पहले पोस्ट के बारे में समझ लीजिए कि कौन-कौन से ट्रेड वाले फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट क्या है, सैलरी स्ट्रक्चर क्या है। उसके बाद हम आपको आगे बताएंगे कि फॉर्म आपको कहाँ से अप्लाई करना है, क्योंकि हर ट्रेड के लिए अलग यहाँ पे प्रोसेस है फॉर्म अप्लाई करने का। तो देखिए ये जो ITI पास का भर्ती निकला है वो आपका विश्वरैया इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल से निकला है, जो आपका यूनिट है एन सी एस एम का एक यूनिट है जो आपका कस्तूरबा रोड बैंगलोर की तरफ से आपका परमानेंट सरकारी भर्ती का नोटिफिकेशन आउट किया गया है। ठीक है, एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हो तीन ऑब्लिक दो हज़ार तेईस। उसके बाद आपको बताया गया है कि application are invited from eligible candidate from the following post. तो जितने भी पोस्ट है अधिकांश में आपको ITI का ही कब्जा देखने को मिलेगा। हालांकि आपको जो पोस्ट है वो थोड़ी सी कम है, पर कोई बात नहीं, ऐसे वैकेंसी बहुत कम ही कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई करते हैं, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट को तो इसके बारे में पता ही नहीं रहता है कि कहाँ से कितनी वैकेंसी आ रही है। सिर्फ उन्हीं वैकेंसी के बारे में अधिकांश कैंडिडेट को पता रहता है जो ऑफिशियल साइट पर अपलोड की जाती है। पर बहुत सारे ऐसे भी फॉर्म होते हैं आए दिन रोजाना निकलते हैं जिसका नोटिफिकेशन ऑफिशियल साइट पे पब्लिक तक नहीं किया जाता है और इसमें आसानी से कैंडिडेट का सिलेक्शन हो जाता है। चलिए एक एक करके जानते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं टोटल यहाँ पे सात तरह के पोस्ट को हम देखने वाले हैं। ठीक है, सेवन तरह के पोस्ट को हम यहाँ पे कवर करेंगे। सबसे पहले एग्जीबिशन असिस्टेंट जो आपका ए ग्रेड का पोस्ट है जिसमें एक पोस्ट है मात्र, ठीक है, वो भी आपका ओबीसी के लिए रिजर्व है। और सैलरी स्ट्रक्चर देखेंगे तो उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ के बीच आपका पे स्ट्रक्चर होने वाला है। जूनियर स्टेनोग्राफर का बात करेंगे जिसमें आपका दो पोस्ट है जो अनरिजर्व से जितने भी कैंडिडेट बिलोंग करते हैं सभी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेवल फोर के तहत आपको सैलरी मिलेगा पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ के बीच।
तीसरा पोस्ट को कवर करते हैं, ऑफिस असिस्टेंट ग्रेड थर्ड का जो है, जिसमें सिर्फ एक वैकेंसी है, उसमें आपका देखिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो के दो सौ के बीच आपका सैलरी स्ट्रक्चर रहने वाला है। फोर्थ नंबर में बात करते हैं टेक्नीशियन ए इलेक्ट्रॉनिक्स का। यहाँ से ध्यान से समझिएगा, यहाँ से आपका जो ITI का ट्रेड है जो यहाँ पे शुरुआत हो रहा, इसमें कितने ट्रेड को मौका दिया गया, तो सबसे पहले आपको इलेक्ट्रॉनिक्स का है दो पोस्ट, सैलरी स्ट्रक्चर है उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ। उसके बाद टेक्नीशियन ए इलेक्ट्रिकल का है, जिसमें एक ही पोस्ट है मात्र, लेवल टू के तहत आपको सैलरी दिया जाएगा। थर्ड में देखते हैं तो यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन ए फीटर का, जिसमें मात्र एक पोस्ट रिलीज किया गया है, और फिर से आपका इलेक्ट्रीशियन एक कारपेंटर में, उसमें भी मात्र एक पोस्ट रिलीज किया गया है। और सब में जितना भी आपका ITI पास का जो भर्ती निकाला गया है, लेवल टू के तहत आपको सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच। अब चलिए फर्दर इसका इंफॉर्मेशन देखते हैं। आपका जो, ध्यान से आप सुनिएगा, आपका जो फॉर्म अप्लाई होगा वो ऑफलाइन माध्यम से फॉर्म अप्लाई होगा, ठीक है। हर ट्रेड का अलग अलग यहाँ पे फॉर्म का स्ट्रक्चर है, आगे मैं वीडियो को बताऊंगा कहाँ से आपको डाउनलोड करना है। तो क्या करना है, पार्टिकुलर आप जिस भी ट्रेड से बिलोंग करते हो, चाहे आपका फीटर हो गया, कारपेंटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, ठीक है, अपना फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको अच्छे से फिल कर देना है, ओवर राइटिंग नहीं करना, अच्छे से फिल कर देना है फॉर्म को। अभी हम आगे बताएंगे फॉर्म आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। फॉर्म को फिल करके आपको इस पता पर भेज देना है। देखिए इस पते पे भेज देना है। कहाँ भेजना है? The director Visvesvaraya industrial and technology Mysore, Kasturba road, Bangalore. यहाँ पे देखिए पिन कोड आपको दिखेगा five six triple zero one. आपको तीस चार दो हज़ार तेईस से पहले ये काम कर देना। अगर इसके बाद भेजोगे तो यहाँ पे कोई भी रिस्पॉन्स नहीं होगा और आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा। ऑफलाइन माध्यम से सिर्फ फॉर्म अप्लाई करना है, ऐसा नहीं कि मेल कर दीजिएगा, ऐसा भी नहीं। अगर मेल भी करते हैं तो आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट हो जाता है। चलिए उसके बाद यहाँ पे सम बेसिक डिटेल बताया गया, छोटी छोटी जानकारी को बताया गया, जिसके बारे में हम यहाँ पे देखते हुए चलते हैं। क्वालिफिकेशन वगैरह यहाँ सारा कुछ बताया गया है, चलिए एक एक करके देख लेते हैं सारा। तो चलिए क्वालिफिकेशन पे आ गए, अच्छे से यहाँ से समझने का कोशिश करिएगा। तो यहाँ से देखिए जो आपका चार पोस्टें हैं, ठीक है, चार तरह का जो पोस्ट है, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, फीटर और कारपेंटर, बाकी को छोड़ दीजिए, जो ITI का सिर्फ उन्हीं का बात करते हैं। तो यहाँ पे जो चार तरह का पोस्ट दिया गया है टेक्नीशियन से, टेक्नीशियन एक ग्रेड का जो आपका पोस्ट है इसमें, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, फीटर और कारपेंटर है, जिसमें सभी में क्वालिफिकेशन सेम रखा गया है, टेंथ पास प्लस यहाँ पे सर्टिफिकेट फ्रॉम ITI और इक्विवेलेंट इन इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड, मतलब जिस भी ट्रेड से आप अप्लाई करेगा उसका आपको ITI का सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस का कोई भी यहाँ पे नहीं बोला गया है। बाकी अगर होगा तो हाँ आगे हम वीडियो के देखते हैं। चलिए एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे आपका नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फीस लगने वाला है साढ़े सात सौ रुपए, ठीक है, जो आपका डीडी के माध्यम से भुगतान करना है। डीडी किसके नाम पे बनेगा, तो यहाँ पे देखिए डीडी बनेगा जो आपका विश्वरैया इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजी मेजूम के नाम से आपका डीडी बनेगा और उसी के माध्यम से आपका जो फॉर्म जो फीस है वो पेमेंट होगा। उसके बाद S T, S C, women और फिजिकल को यहाँ पे कोई भी फीस देने की बात नहीं कही गई, साथ में आपका एक्स सर्विसमैन को कोई भी फीस नहीं देना है।
पे अगर स्केल का बात करेंगे तो पे स्केल का जितने भी ITI का जो वैकेंसी है सब में आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच आपका पे स्केल होने वाला है। एज लिमिट का बात करें तो एज लिमिट यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से आप सब समझ लीजिए कि एज लिमिट के बारे में आपको क्या बताया गया है। एज लिमिट आपको अट्ठारह से पैंतीस साल तक होना चाहिए। बाकी जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का जो रूल है उसके तहत आपको अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपको तीन साल का, एससी और एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच साल का, वहीं अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो मैक्सिमम आपको दस साल का छूट देखने को मिलता है एज में। उसके बाद आपको जॉब रिक्वायरमेंट में क्या मांग किया गया है वो थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए आप जिस भी ITI ट्रेड से यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करिएगा, जैसे एग्जांपल के तौर पे ले लेते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, फीटर और कारपेंटर। यहाँ पे बोला गया है कि operation, repair, fabrication, handling, packing, installation and maintenance of the equipment, instrument और इंस्टॉलेशन। तो इसमें छोटा छोटा पैकिंग, हैंडलिंग, फैब्रिकेशन कैसे करते हैं, कुछ भी पार्ट को रिपेयर कैसे करते हैं, और इंस्टॉलेशन मतलब रख रखाव उसका कैसे उसको इंस्टॉल किया जाता है, ये सारा का जानकारी अगर बेसिक जानकारी भी आपके पास है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी सर्टेन ड्यूरेशन नहीं लिखा हुआ है। इस फॉर्म का खास बात यह है कि इसमें सर्टेन ड्यूरेशन नहीं लिखा हुआ है। ऐसा नहीं लिखा हुआ है सिक्स मंथ का चाहिए या फिर थ्री मंथ का चाहिए या फिर आपको वन ईयर का चाहिए, ऐसा कोई भी बाउंडेशन देखने को नहीं मिल रहा है। तो अगर आपको छोटा मोटा भी जानकारी है repairing, fabrication, handling, packing, installation से तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आपका रहेगा कि फाइनली सिलेक्शन कैसे होगा, तो सिलेक्शन आपका सीबीटी एग्जाम के थ्रू होगा और अगर हो सके तो आपका इंटरव्यू भी इसमें कंडक्ट कराया जा सकता है। डिपेंड करता है कि कितने कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए requirement shall be through competitive written examination and skill test, there will be no interview. तो देखिए इसमें इंटरव्यू नहीं होगा, सिर्फ आपका एग्जाम होगा और उसके बाद आपका स्किल टेस्ट कराया जाएगा अगर बहुत ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करते हैं तो। अब बात रहा कि फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है, तो चलिए सीधे हम ले चलते हैं इसके ऑफिशियल साइट पर और आप जिस भी ट्रेड से हैं कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है और कहां भेजना है मैंने पहले आपको बता दिया। अगर वीडियो में वो पार्ट अगर स्किप कर देंगे तो फिर से वीडियो को देख लीजिएगा। तो देखिए इस तरह का फॉर्म मिलेगा और ये जो फॉर्म है आपके ऑफिशियल साइट पे मिल जाएगा, विश्वरैया इंडस्ट्रियल के ऑफिशियल साइट पे, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका Official Link मैं डाल दूंगा, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। ध्यान से देखिए कि आपको कैसे फॉर्म फिल करना है। ये जैसे आपका इलेक्ट्रॉनिक स्टेट का है, उसी तरह आपका फीटर, इलेक्ट्रीशियन और कारपेंटर का भी मिलेगा। इसका ऑफिशियल साइट पर आपको जाके चेक कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सबसे पहले क्या करना है कि इसमें आपको जो डीडी नंबर और डीडी डेट है वो फिल करना है, अमाउंट आपको फिल कर देना है साढ़े सात सौ रुपये, ठीक है। अगर आप अनरिजर्व ओबीसी से बिलोंग करते हो तो ही आपको एग्जामिनेशन फीस देना है, अपना पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पे चिपका देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्लॉक लेटर में, मतलब बड़े बड़े साफ सुंदर अक्षर में आपको फॉर्म को भरना है, नहीं तो फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाएगा। और ये फॉर्म भरने के बाद जो मैंने वीडियो में बताया था कि जो एड्रेस पे आपको सेंड करना है, देखिए इसी एड्रेस पे आपको सेंड करना है और फाइनली आपको बाई पोस्ट इसको सेंड कर देना है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि 30 अप्रैल से पहले जो है आपका फॉर्म डिपार्टमेंट तक पहुंच जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि 30 को है तो आप 30 को ही पोस्ट करिए, ऐसा मत करिएगा। एक दो दिन पहले आपको जाकर पोस्ट कर देना है। और अच्छा खासा भर्ती है, इसमें समझिए एक्सपीरियंस वगैरह ना के बराबर आपसे मांगा है, तो जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे जरूर से जरूर फॉर्म अप्लाई करिएगा। थोड़ा सा एग्जाम का अपना तैयारी कर लीजिएगा, सिलेक्शन आपका आराम से हो जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर इससे रिलेटेड कोई आपके मन में डाउट है तो हम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।